एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे इस नए यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है THELEARNINGCIRCLE। दोस्तों जैसा कि आप सबको मालूम है, मध्य प्रदेश के पूरे बावन जिलों की जिले वाइज तैयारी कर रहे हैं। उसी क्रम में दोस्तों आज हम अपना अगला जिला जिला DEWAS शुरू करने जा रहे हैं। दोस्तों हम उज्जैन संभाग पढ़ रहे हैं और उज्जैन संभाग में मैंने आपको पहले ही बताया थे सात जिले आते हैं। तो दोस्तों DEWAS शुरू करने से पहले मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, यदि आप चैनल पर नए हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा लें। तो सबसे पहले दोस्तों DEWAS की मैप में स्थिति देख लेते हैं, कहाँ पर स्थित है मध्य प्रदेश के नक्शे में DEWAS. जी हाँ दोस्तों, जो पीला वाला भाग है वो DEWAS है, इंदौर के पास स्थित ये जिला है दोस्तों। एक दोस्तों DEWAS के रेलवे स्टेशन का फोटो लिया हुआ है, जैसा कि हर वीडियो में हर जिले के रेलवे स्टेशन का फोटो लेने की कोशिश की गई है। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं DEWAS से रिलेटेड जो भी महत्वपूर्ण पॉइंट है। दोस्तों सबसे पहला जो फैक्ट लिखा हुआ है DEWAS से रिलेटेड, DEWAS अर्थात देवताओं का वास। जी हाँ दोस्तों, ऐसा माना जाता है कि जो DEWAS का नाम है वो इसीलिए रखा गया है, DEWAS अर्थात देवताओं का वास। आगे दोस्तों जो अगला पॉइंट लिखा हुआ है बहुत ही महत्वपूर्ण पॉइंट है, बैंक नोट प्रेस। जी हाँ दोस्तों, नोट छापने का जो कारखाना है यहाँ पर नोट छापे जाते हैं। उन्नीस सौ चौहत्तर में इसकी स्थापना की गई थी DEWAS में, और दोस्तों यहाँ पर पाँच से लेकर पाँच सौ तक के नोट छपते हैं। जी हाँ दोस्तों, मध्य प्रदेश के DEWAS में बैंक नोट प्रेस स्थित है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ चौहत्तर में की गई थी और यहाँ पर दोस्तों पाँच से लेकर पाँच सौ तक के नोट छापे जाते हैं। उसके बाद दोस्तों अगला पॉइंट लिखा हुआ है, देश की सर्वाधिक पवन चक्कियाँ जम गोदारानी DEWAS जिले में स्थित है। जी हाँ दोस्तों, ये जम गोदारानी जो है वो DEWAS का एक गांव है। यहाँ पर दोस्तों देश की सर्वाधिक पवन चक्कियाँ यहाँ पर स्थित हैं। उसके बाद दोस्तों अगला पॉइंट लिखा हुआ है, देश का पहला व्यावसायिक पवन ऊर्जा केंद्र। जी हाँ दोस्तों, देश का पहला व्यावसायिक पवन ऊर्जा केंद्र भी DEWAS जिले में ही स्थित है। उसके बाद दोस्तों अगला जो पॉइंट लिखा हुआ है ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण पॉइंट है, आईएसओ प्रमाणित देश का पहला पुलिस अधीक्षक कार्यालय। जी हाँ दोस्तों, जो DEWAS जिले का पुलिस अधीक्षक कार्यालय है वो देश का पहला आईएसओ प्रमाणित पुलिस अधीक्षक कार्यालय है। उसके बाद दोस्तों अगला पॉइंट लिखा हुआ है, नेमावर DEWAS में नर्मदा नदी का नाभि स्थल माना जाता है। जी हाँ दोस्तों, नेमावर एक जगह है DEWAS जिले में स्थित, जो कि तीर्थ स्थल भी है दोस्तों, और ऐसा माना जाता है कि ये नर्मदा नदी का नाभि स्थल है। उसके बाद दोस्तों अगला पॉइंट लिखा हुआ है, प्रदेश का पहला मोबाइल थाना। जी हाँ दोस्तों, प्रदेश का पहला मोबाइल थाना बीसाखेड़ी। जी हाँ दोस्तों, बीसाखेड़ी गांव ये DEWAS जिले में स्थित है। ये भी कहाँ पर स्थित है दोस्तों? DEWAS जिले में स्थित है बीसाखेड़ी, जो कि मोबाइल थाना है पहला प्रदेश का। उसके बाद दोस्तों अगला पॉइंट लिखा हुआ है, लेदर कॉम्प्लेक्स DEWAS जिले में स्थित है। जी हाँ दोस्तों, लेदर कॉम्प्लेक्स DEWAS जिले में स्थित है।
उसके बाद अगला पॉइंट जो लिखा हुआ है दोस्तों, DEWAS जिले में खाते गांव तहसील में खिबनी वन्य जीव अभ्यारण्य। जी हाँ दोस्तों, खिबनी वन्य जीव अभ्यारण्य। और दोस्तों इस तरह के जो अभ्यारण्य होते हैं वो एग्जाम्स में आते हैं, खासतौर से VYAPAM इस तरह के जो टेढ़े मेढ़े अभ्यारण्य होते हैं वो पूछता है। तो दोस्तों याद रखिएगा, खिबनी वन्य जीव अभ्यारण्य DEWAS जिले में स्थित है। उसके बाद दोस्तों अगला पॉइंट भी इसी से रिलेटेड, जामनेर नदी पर खिबनी अभ्यारण्य में शंकर खो जलप्रपात स्थित है। जी हाँ दोस्तों, शंकर खो जलप्रपात सबसे पहला तो किस नदी पर स्थित है, तो दोस्तों ये जामनेर नदी पर स्थित है। और फिर पूछा जाए किस जिले में स्थित है, तो दोस्तों ये DEWAS जिले में स्थित है। और उसके अंदर भी पूछा जाए तो खिबनी अभ्यारण्य के अंदर ये स्थित है, खिबनी अभ्यारण्य में ये जलप्रपात बनता है। उसके बाद दोस्तों अगला पॉइंट लिखा हुआ है, प्रदेश की पहली तथा देश की तीसरी साइंस सिटी, प्रदेश की पहली तथा देश की तीसरी साइंस सिटी DEWAS में विकसित करने की योजना प्रस्तावित है, साइंस सिटी। उसके बाद दोस्तों जो अगला पॉइंट लिखा हुआ है, काली सिंध नदी का उद्गम DEWAS के बागली गांव से हुआ है। जी हाँ दोस्तों, काली सिंध एक नदी है जो चंबल की सहायक नदी है दोस्तों, और इसका जो उद्गम हुआ है वो कहाँ से हुआ है, DEWAS के बागली गांव से हुआ है। अगला पॉइंट लिखा हुआ है दोस्तों, संदलपुर का मेला खाते गांव DEWAS में लगता है। जी हाँ दोस्तों, मेले एग्जाम्स में पूछे जाते हैं, तो संदलपुर का जो मेला है वो DEWAS के खाते गांव में लगता है। उसके बाद दोस्तों जो अगला पॉइंट लिखा हुआ है, DEWAS जिले में पीपरी अभ्यारण्य प्रस्तावित है। जी हाँ दोस्तों, एक अभ्यारण्य है पीपरी अभ्यारण्य, वो प्रस्तावित है DEWAS जिले में। इस तरह के क्वेश्चन भी बन सकते हैं दोस्तों। उसके बाद जो अगला पॉइंट लिखा हुआ है, DEWAS जिले को प्रथम बायोडीजल जिला घोषित किया गया। जी हाँ दोस्तों, प्रथम बायोडीजल जिला DEWAS को घोषित किया गया था। उसके बाद दोस्तों जो अगला पॉइंट लिखा हुआ है, DEWAS को कलाओं का घर कहा जाता है। जी हाँ दोस्तों, कलाओं का घर DEWAS को कहा जाता है। और दोस्तों इस तरह के जो उपनाम होते हैं, किसी को पुकारा जाता है, किसी को कोई उपाधि दी जाती है और किसी को कुछ कहा जाता है अलग से, तो दोस्तों इस तरह के क्वेश्चन महत्वपूर्ण हो जाते हैं, इसीलिए DEWAS को कलाओं का घर कहा जाता है और ये भी क्वेश्चन महत्वपूर्ण हो जाता है। अगला पॉइंट दोस्तों लिखा हुआ है, मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री कैलाश जोशी हाट पिपल्या, जो दोस्तों ये का लिखा हुआ पिपल्या पा है, हाट पिपल्या DEWAS से संबंधित हैं। जी हाँ दोस्तों, ये जो पूर्व मुख्यमंत्री थे कैलाश जोशी जी, वो हाट पिपल्या DEWAS से थे और यहीं से ये विधायक थे। उसके बाद दोस्तों अगला पॉइंट लिखा हुआ, DEWAS कुमार गंधर्व की कर्म स्थली है। जी हाँ दोस्तों, कुमार गंधर्व जी इनकी कर्म स्थली रही है DEWAS. उसके बाद आगे लिखा हुआ है कुमार गंधर्व स्मृति समारोह। जी हाँ दोस्तों, कुमार गंधर्व स्मृति समारोह ये DEWAS जिले में आयोजित किया जाता है।
बहुत ही महत्वपूर्ण है दोस्तों ये क्वेश्चन। कुमार गंधर्व स्मृति समारोह कहाँ आयोजित किया जाता है? तो ये DEWAS जिले में आयोजित किया जाता है। उसके बाद दोस्तों DEWAS रज्जब अली खां संस्कृत शास्त्रीय गीतकार थे दोस्तों ये, और इनकी कर्मस्थली है DEWAS रज रज्जब अली खां की कर्मस्थली है। उसके बाद दोस्तों अगला पॉइंट लिखा हुआ है, DEWAS जिले में पुष्पगिरी तीर्थ, नेमावर तीर्थ स्थल आदि धार्मिक व पर्यटन स्थल स्थित हैं दोस्तों, पुष्पगिरी तीर्थ और नेमावर तीर्थ। अगला और अंतिम पॉइंट लिखा हुआ है दोस्तों, DEWAS जिले में नर्मदा, काली सिंध, गंभीर व क्षिप्रा नदी बहती हैं। दोस्तों DEWAS जिले में कौन कौन सी नदी बहती हैं? नर्मदा, काली सिंध, गंभीर व क्षिप्रा। दोस्तों DEWAS जिले से रिलेटेड जो भी महत्वपूर्ण पॉइंट थे वो मैंने कंप्लीट करने की कोशिश की है। यदि आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबा दें। धन्यवाद दोस्तों।